इस लेक्चर में श्री नारायण गुरु के बारे में डिस्कस करेंगे। ये रिसेंटली न्यूज में है, ये इमेज में देख सकते हो, ये श्री नारायण गुरु, ये प्रोमिनेंट लीडर थे। इन्होंने ऑपरेसिव कास्ट सोसाइटी को, सिस्टम को रिफॉर्म किया था, सुधार किया था, यानी कि जो लोअर कास्ट और अपर कास्ट का जो सिस्टम था, यानी कि ऊंचे जाति के लोग नीचे जाति लोगों पर अत्याचार करते थे, उनमें कुछ सुधार किए सोसाइटी में इन्होंने। इनका जन्म होता है 1856 में, कहाँ पे? केरल में एक जगह है तिरुवनंतपुरम, वहाँ पे एक गांव है, विलेज, जिसका नाम है चेम्पा थांजी। इस विलेज में इनका जन्म होता है 1856 में, और इजावा कास्ट से बिलोंग करते थे। ये एक जाति है भाई साहब केरल में, इजावा कास्ट, जो लोअर कास्ट समझी जाती है, और इन्होंने अपने जीवन काल में डिस्क्रिमिनेशन यानी कि भेदभाव एक्सपीरियंस किया। भेदभाव होता था इनके साथ, अपर कास्ट के, अपर कास्ट सोसाइटी के कुछ लोग इनके साथ भेदभाव करते थे। और इन्होंने जो फिलोसफी है, इनकी विचारधारा, वो हमेशा एडवोकेट करती थी सोशल इक्वलिटी के लिए, कि समाज में समानता हो, एजुकेशन फॉर ऑल, सभी के लिए पढ़ाई हो, सबको एजुकेशन मिले, शिक्षा मिले, स्पिरिचुअल इनलाइटनमेंट, सबके लिए मंदिर मस्जिद मतलब जो भी हैं सबके लिए एंट्री हो। सिग्निफिकेंट कंट्रीब्यूशन क्या है इनके सोसाइटी में, मतलब समाज में क्या क्या इनके योगदान है इंपॉर्टेंट। देखो इनका फेमस स्लोगन है, एक नारा है, स्लोगन का मतलब नारा, one caste one religion one god for all, यानी कि एक जाति एक धर्म और एक भगवान सभी के लिए है, चाहे कोई सी जाति प्रजाति धर्म का कोई भी पर्सन है। इनको मलयालम में बोलते हैं इसको ओरु जाति, ओरु माथम, ओरु देवियम मनुष्याने। 1888 में इन्होंने नारायण गुरु जी ने एक फर्स्ट टेम्पल बनाया लॉर्ड शिवा का, भगवान शिव का टेम्पल बनाया। और वहाँ पे केरल में क्या है, जो नीची जाति के लोग थे उन्हें टेम्पल में घुसने की अनुमति नहीं थी, तो इसका जो आरंभ कराया नॉन ब्राह्मण जो पीपल थे उनसे इनका आरंभ कराया, यानी कि जो आइडल, जो मूर्ति रखवाई जाती है, शुभारंभ भगवान शिव का मूर्ति रखवाई गई नॉन ब्राह्मण से, जो ब्राह्मण फैमिली से नहीं आते थे। और ये केरल में एक विलेज है अरुवीपुरम, वहाँ पे ये मंदिर बनवाया गया। और इसमें सारे जो थे मतलब नीची जाति के लोग, कोई भी जा सकता था इसमें, यानी कि इन्होंने एंटी कास्ट रिवॉल्यूशन को एक तरह से प्रमोट किया कि जाति के विरुद्ध क्रांति की इन्होंने अपर कास्ट ब्राह्मण के अगेंस्ट। इन्होंने एक टेम्पल बनवाया, ये काला वान कोड के, काला वान कोड जगह पे एक टेम्पल बनवाया मंदिर। उसमें क्या रखा, आइडल नहीं रखा, आइडल का मतलब मूर्ति नहीं रखी किसी भगवान की, बल्कि वहां पे मिरर रखा, शीशा। वो इसलिए रखा कि इन्होंने कहा हर एक इंडिविजुअल में, हर एक आदमी में डिवाइन यानी कि भगवान का वास है, वो अपनी ही तस्वीर देखे और लोगों के साथ भेदभाव ना करे। तो इन्होंने मिरर रखवाया वहाँ पे। 1903 में इन्होंने एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई जिसके फाउंडर यानी कि स्थापना करने वाले भी यही थे और प्रेसिडेंट भी यही थे, जिसका नाम है श्री नारायण धर्म परिपालन योगम, एस एन डी पी। इन्होंने ऑर्गेनाइजेशन बनाई और 40 से ज़्यादा टेम्पल इन्होंने पूरे स्टेट में एस्टेब्लिश करवाए, जहां पे सबको परमिशन थी, कोई भी टेम्पल में बिना जाति भेदभाव के किसी के भी कोई भी आ जा सकता है।
इनका नेशनल मूवमेंट में यानी कि जो भारत के लिए राष्ट्रीय आंदोलन थे उनमें क्या क्या कंट्रीब्यूशन रहे, योगदान रहे। देखो एक तरह से टेम्पल एंट्री मूवमेंट के लिए, एक तरह से यूनिवर्सल टेम्पल एंट्री मूवमेंट के लिए ये समझे जाते हैं। इन्होंने सोसाइटल जो इल थी, समाज में कुछ बुराई थी, यानी कि अनटचेबल के अगेंस्ट जो सोशल डिस्क्रिमिनेशन होता था, भेदभाव होता था, उसके अगेंस्ट मूवमेंट मूवमेंट चलाने में ये सबसे फोर फ्रंट रहे, सबसे आगे रहे। एक केरल में ही हुआ था वाइकोम एजिटेशन, वाइकोम सत्याग्रह या विद्रोह भी बोलते हैं, ये भी टेम्पल एंट्री मूवमेंट था, इनमें भी इनका अहम योगदान था। ये भी इसलिए था कि जो त्रावणकोर त्रावणकोर एरिया है केरल में, लोअर कास्ट को टेम्पल में एंट्री नहीं दी जाती थी, उसके लिए ये मूवमेंट था। और इनकी पोएम थी जो इन्होंने कुछ कविताएं लिखी, उनमें इंडियननेस झलकती है, भारतीयता और यूनिटी की बात करते थे, एकता की हमेशा ये। इनकी फिलॉसफी क्या थी, विचारधारा। देखो इनकी फिलॉसफी थी बेस्ड अद्वैता वेदांता पे। अद्वैता वेदांता वही फिलॉसफी है जो आदि शंकर जो थे उन्होंने एस्टेब्लिश की थी, जिनके बारे में हमने कल एक लेक्चर में पढ़ा था, शंकराचार्य टेम्पल जिसके बारे में पढ़ा था हमने, शंकराचार्य टेम्पल में ही आदि शंकर के बारे में पढ़ा था। इन्होंने अद्वैता वेदांता को एस्टेब्लिश किया था और इन्हीं को ये प्रमोट करते थे, यानी कि नॉन डुअलिटी के बारे में, यानी कि आत्मा परमात्मा सब एक ही है, अलग अलग दो चीज़ नहीं है। ये इस फिलोसफी पे बेस्ड थे। 1913 में इन्होंने क्या है, ये अद्वैता आश्रम बनाया, एक आश्रम, एक बिल्डिंग बनाई अलुवा नाम की जगह पे। ये जो बिल्डिंग थी आश्रम, ये थी ओम सहोदार्यम सर्वत्र, यानी कि all man are equal in the eyes of God. ये आश्रम इस प्रिंसिपल पे बेस्ड था, इस सिद्धांत पे कि सारे जो मानव हैं, जीव हैं, वो भगवान की आंखों में सब समान हैं, इक्वल हैं। इनके कुछ लिटरेरी वर्क्स हैं, यानी कि कुछ किताबें लिखी इन्होंने, फेमस बुक्स, जैसे अद्वैता दीपिका, आश्रम, थेवारप्पा थिगांकल, ये ब्रह्मा विद्या पंचाकम, ये फेमस बुक है इनकी, मैच द फॉलोइंग में कहीं पे दे सकते हैं। रिलेवेंस ऑफ his philosophy, इनकी जो विचारधारा थी फिलोसफी, उसके क्या यूज है, क्या रिलेवेंस है उनकी आज भी। देखो पूरा यूनिवर्सल वननेस की इन्होंने फिलोसफी दी और आप सबको बताया डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज में बहुत सारी ऐसे ही कम्युनिटीज़ के बीच में विद्रोह होते रहते हैं, हेट्रेड नफरत फैली हुई है, वायलेंस हिंसा होती है, बाइगोटरी धर्म के नाम पे सेक्रेटेरियनिज्म होता है, एक बार एक दूसरे धर्म के नाम पे लोगों को बांट लेते हैं। तो ये सब के लिए वननेस की जो फिलोसफी है वो बहुत ज़रूरी है आज भी। तो ये आप लिख सकते हो कंक्लूजन में अगर आता है मेंस में क्वेश्चन। इन्होंने क्या है 1924 में एक शिवागिरी पिलग्रिमेज की स्थापना की। पिलग्रिमेज का मतलब है तीर्थ यात्रा। ये तीर्थ यात्रा इसलिए थी ताकि ये प्रमोट कर सकें वर्च्यू ऑफ क्लीनलीनेस, स्वास्थ्यता को प्रमोट करने के लिए, एजुकेशन को प्रमोट करने के लिए, डिवोशन भक्ति को बढ़ावा देने के लिए, एग्रीकल्चर, हैंडीक्राफ्ट, ट्रेड व्यापार को बढ़ावा देने के लिए ये शिवागिरी पिलग्रिमेज तीर्थ, तीर्थ यात्रा इन्होंने एक एस्टेब्लिश की, चलाई। और जो इनकी फिलॉसफी है, जो केरल के लोग हैं, पीपल हैं, उनकी लाइफ के लिए एक रास्ता है, टीचिंग है, मतलब उनकी लाइफ के लिए इनकी विचारधारा। और वो दिन आखिर आ ही गया, यानी कि जब इनके सूरज का मतलब जीवन का सूरज का अंत हो गया, डूब गया, यानी कि ट्वेंटियथ सितंबर को 1928 को इनकी मृत्यु हो गई, पास अवे हो गए। और इसके साथ ही हमारा लेक्चर भी समाप्त हो गया।